नमस्कार दोस्तों, मैं हूं राजेश और आप देख रहे हैं ANGEL TECH ANALYSIS. तो आज मैं लेकर आया हूं आज आप लोगों के लिए BANKNIFTY की एक और वीडियो। बहुत बहुत स्वागत करता हूं मैं इस BANKNIFTY की वीडियो में। तो चलिए आइए आज हम बात करते हैं BANKNIFTY में क्या हुआ सारा दिन, आज क्या हलचल हुई BANKNIFTY में। जो हमने कल जो लेवल दिए थे उस लेवल पे हमारे टारगेट अचीव हुए या नहीं हुए, हमने आज कौन से ट्रेड किए, इन सारी चीज़ों की चर्चा करेंगे हम इस वीडियो में। तो चलिए आइए शुरू करते हैं। उससे पहले जो भी सज्जन दोस्त हमारा चैनल पहली बार देख रहे हैं, अगर इन्होंने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल नोटिफिकेशन जरूर प्रेस कर लीजिए। अगर आप ऑप्शन ट्रेडर हैं तो जरूर चैनल सब्सक्राइब कीजिए। यहाँ पर आपको डेली जो है चार्ट और कॉल्स वगैरह डेली आपको मिलती रहेंगी। तो चलिए आइए शुरू करते हैं BANKNIFTY में। तो चलिए ये हमने BANKNIFTY का चार्ट खोल लिया हुआ है। अब ये देखिए BANKNIFTY में जैसा कि कल हमारी प्रेडिक्शन थी कि चार दिन जो है BANKNIFTY में एक काफ़ी अच्छी मूव हो चुकी है, तो हमारी प्रेडिक्शन थी कि मतलब BANKNIFTY को आज नीचे आना चाहिए। सो हमने जो है मतलब स्टार्टिंग की, इसलिए मैंने पहली कॉल भी जो है छब्बीस हजार सौ की मैंने पुट मैंने बाय करी थी थ्री नाइन्टी टू पर, और पहला ट्रेड जो है हमारा स्टॉप लॉस हिट हुआ था, ट्वेंटी पॉइंट का स्टॉप लॉस हिट हुआ था। तो चलिए मैं आप इसको जो है पाँच मिनट के चार्ट में मैं इसको ओपन करके फिर आपको बताता हूँ कि मैंने ट्रेड क्यों लिया था, ठीक है। तो चलिए ये देखिए मैंने अब इस तरह से मैंने चार्ट ओपन कर लिया है। तो अब हम यहाँ पर छह नवंबर का हम यहाँ पर ओपन करेंगे। तो ये देखिए छह नवंबर का चार्ट जो हमने यहाँ पर ओपन कर लिया है। मेरा ऐसा प्रेडिक्शन था कि ऊपर से यहाँ पर ये रेजिस्टेंस लेकर, इस लेवल पे रेजिस्टेंस लेकर मार्केट नीचे की तरफ जाएगी। तो यहाँ पर फाइनली देखिए रेजिस्टेंस तो लिया और जो है कैंडल बहुत अच्छी बनाई थी, बट मार्केट ने यहाँ इस लेवल पर सपोर्ट ले लिया। ये देखिए मैं आपको दिखाऊंगा, इस लेवल पर मार्केट ने यहाँ पर सपोर्ट ले लिया, ठीक है। सो हमने फर्स्ट जो है एस एल हमने अपना दिया, ट्वेंटी पॉइंट का एस एल दिया। देखिए मैं ज़्यादातर जो है मैं अपने जो एस एल बहुत छोटे रखता हूँ, ट्वेंटी से लेके फिफ्टी पॉइंट तक, ये मेरे लास्ट एस एल है। मिनिमम टेन टू ट्वेंटी और maximum maximum forty to fifty, इससे ज़्यादा मैं एस एल नहीं लेता हूँ, ठीक है। तो चलिए उसके बाद देखिए आज मार्केट में किस तरह से काम हुआ है तो मैं आपको यहाँ पर बताऊंगा। देखिए सबसे पहले तो ये देखिए यहाँ पर जो है मार्केट में ये छह तरीका मैंने आपके सामने पांच मिनट का चार्ट खोल लिया है, और जैसे ही कल का हाई यहाँ पर ब्रेक हुआ है, ये जो कल का हाई लगा हुआ था छब्बीस हजार नियर अबाउट तीन सौ प्लस का, तो ये हाई जैसे ही ब्रेक हुआ है, ये देखिए ये हाई ब्रेक होने के बाद ये एक लेवल था ऊपर और मार्केट ने इस रेजिस्टेंस को ब्रेक किया। ब्रेक करने के बाद देखिए मार्केट ने यहाँ पर इसको रीटेस्ट किया। रीटेस्ट करने के बाद यहाँ पर जो मार्केट में और जितनी जबरदस्त मूव हुई है, मैंने आपको कितने चार्ट में कंटिन्यू आपको पोस्ट कर रहा था टेलीग्राम चैनल पर। अगर आपने उन चार्ट्स के थ्रू जो है कॉल लिए होंगे या फिर मैं आपको कंटिन्यू बता भी रहा था कि मैंने ये कॉल बाय करी है, ये पुट बाय करी है। तो शायद अगर आपने लिए होंगे तो बहुत अच्छा, मैं उम्मीद करता हूँ आप लोगों ने बहुत अच्छा प्रॉफिट बनाया होगा, ठीक है। तो दूसरा जो है हमने देखिए जैसे ही ये लेवल क्रॉस हुआ, देखिए अब मैं आपको लॉजिक के साथ सारी चीजें बताऊंगा। जैसे ही ये रेजिस्टेंस लेवल क्रॉस हुआ था तो यहाँ पर हमने छब्बीस हजार पांच सौ की कॉल बाय करी थी। ये कॉल हमने तीन सौ बत्तीस में बाय करी थी और इसको हमने तीन सौ सत्तानवे में जो है इसको हमने स्क्वायर ऑफ किया। इसके बाद देखिए यहां से मार्केट ने जब नीचे आना स्टार्ट किया, यहां से हमने ये देखिए, अब मैं आपको यहां पर देखिए एक रेंज ऊपर मार्केट ने बना लिया था। मैं इसको दो मिनट के चार्ट में लेकर चलता हूं और बताऊंगा कि मैंने तीसरा ट्रेड जो है वो सेल साइड का क्यों लिया था, ठीक है। तो ये देखिए मैंने चार्ट खोल लिया है। अब यहां पर अगर आप देखेंगे तो मार्केट ने, बैंक निफ्टी ने यहां पर एक रेंज बनाना चालू कर दिया था। ये रेंज, ये देखिए, ठीक है, ये जो रेंज था ये छब्बीस हजार चार सौ तीस के नियर अबाउट था और जैसे ही ये रेंज ब्रेक हुआ तो मैंने यहाँ पर जो है छब्बीस हजार तीन सौ की पुट हमने बाय करी थी। ये पुट हमने चार सौ तेईस पर बाय करी थी और इसको हमने चार सौ बहत्तर के नियर अबाउट हमने इसको जो है एग्जिट करा। अब यहाँ पर देखिए नेक्स्ट हमने जो है इसके बाद तो हमने कोई पुट एक पुट इसके बाद बाय करी, इसके बाद कंटिन्यू सारी कॉल हमने बाय करी थी। उसके बाद ये लेवल देखिए, ये लेवल मैं आपको इस इस चार्ट पर लेकर चलता हूं। ये देखिए यहां पर मैंने इस तरह से लेवल आपको ड्रॉ करके बता दिया था और एक साइन ही आपको बता दिया था कि अगर ये ऊपर की तरफ जाता है तो आप कॉल कॉल बाय करके काम कर सकते हैं और ये नीचे की तरफ ब्रेक करता है तो आप जो है पुट बाय करके काम कर सकते हैं। तो फाइनली देखिए ये ऊपर की तरफ ब्रेक हुआ और चौथा जो हमने ट्रेड लिया था वो छब्बीस हजार पांच सौ का कॉल ली थी, वो हमने थ्री फिफ्टी नाइन पर ली थी और इसको हमने टोटल सारी क्वांटिटी जो है, देखिए मैं पहले सेवेंटी ट्वेंटी परसेंट बुक करता हूं, फिर ट्वेंटी परसेंट बुक करता हूं, फिर टेन परसेंट बुक करता हूं, मतलब मैं पार्शियली बुक करता हूं, मैं इकट्ठे बुक नहीं करता हूं। जो मैंने लास्ट टेन परसेंट जो क्वांटिटी बुक प्रॉफिट बुक किया वो फाइव एटी एट पे बुक किया और हमारी बाइंग थ्री फिफ्टी नाइन पर थी। और इसके बाद देखिए जब मार्केट ने कंटिन्यू, अब मैंने देखा कि कंटिन्यू ऊपर की तरफ ही ट्रेड ट्रेंड हो चुका है, तो छब्बीस छह सौ की कॉल भी हमने बाय करी थी तीन सौ पैंतीस रुपए पर और इसको हमने सारी क्वांटिटी निकाली पांच सौ बारह रुपए पर, ठीक है। तो यहाँ पर हमने जो है कंटिन्यू दो तीन कॉल हमने यहाँ पर बाय करी थी। सो मैंने आपको ये सारी कॉल्स के बारे में बताया था। अब ये देखिए मार्केट में फॉल क्यों आया, यहाँ पर इतनी अच्छी मार्केट चल रही थी, मार्केट में फॉल क्यों आया। एक तो इसने छब्बीस हजार आठ सौ बीस का जो रेजिस्टेंस लेवल था वो टेस्ट कर लिया था और यहां पर हमने जो है जो हमने सेवंथ कॉल जो हमने ली थी वो छब्बीस सात सौ की पुट ली थी। वो पुट क्यों ली थी वो उस, उसका लॉजिक मैं आपको समझाता हूं। ये देखिए यहां पर अगर आप देखेंगे तो रेजिस्टेंस लेवल पर जाकर मार्केट ने जो है होल्ड करना शुरू कर दिया था, सस्टेन जो है ऊपर नहीं हो पा रहा था और कंटिन्यू यहां पर देखिए बैंक निफ्टी ने यहां पर एक रेंज बनाई। ये देखिए यहां पर जो है एक दो तीन चार five seven eight nine ten near about आप देखेंगे कि यहां पर एक से डेढ़ घंटा मार्केट ने जो है रेजिस्टेंस लेवल पर जो है ये कंटिन्यू सस्टेन होता रहा और इस रेजिस्टेंस को नहीं निकाल पा रहा था। सो यहां पर जैसे ही ये लेवल ब्रेक हुआ, मैं एक या दो मिनट के चार्ट में काम करता हूं तो मैं आपको वहां पर आप देख लीजिएगा। यहाँ पर जैसे ही एक मिनट की कैंडल ने ब्रेक किया, हमने यहाँ पर जो है छब्बीस हजार सात सौ की पुट बाय कर ली थी, फोर फोर्टी एट पर ये बाय की थी हमने फोर फोर्टी एट पर, और हमने फाइनली इसको बुक किया था फाइव फिफ्टी थ्री, मतलब यहाँ भी हंड्रेड प्लस पॉइंट हमने यहाँ पर प्रॉफिट लिया, ठीक है। और उसके बाद हमने एक आठवीं कॉल, आठवां जो हमने ट्रेड लिया था वो मैंने आपको टेलीग्राम में मेंशन नहीं किया, वो हमने बाद में लिया। ये देखिए अब जो नीचे ट्रेंड लाइन की तरफ फोकस करिए, ये जो ट्रेंड लाइन मैंने ड्रॉ करके रखी हुई है, फाइनली देखिए ये जो रेंज ब्रेकआउट हुआ था, रेंज ब्रेकआउट होने के बाद देखिए यहां पर आके इसने जो है सपोर्ट लिया, इस ट्रेंड लाइन पर आके सपोर्ट लिया, और सपोर्ट लेने के बाद यहां पर आप ये कैंडल देखेंगे तो ये कैंडल आपको दिखाई देगा कि बहुत ही अच्छी एक बुलिश का साइन यहां पर आपको दिखाई देगा इस कैंडल में, ठीक है। अगर आप इसको कैंडल स्टिक पैटर्न के बारे में जानते होंगे तो इसको एक पैरिसी पैटर्न इसको बोलते हैं। तो इस ट्रेड पर जैसे ही ये रेड कैंडल का जो है ब्रेकआउट हुआ, रेड कैंडल के ऊपर जो है प्राइस यहाँ पर निकला ऑप्शन प्राइस के चार्ट में, तो हमने यहाँ पर ये बाइंग करा था। तो हमने ये बाइंग करा था थ्री नाइंटी थ्री पर और इसको हमने फोर फोर्टी सेवन पर जो है इसको हमने एग्जिट करा। तो आज हमने टोटल आठ ट्रेड किए। आठ ट्रेड में हमारा पहला ट्रेड स्टॉप लॉस गया ट्वेंटी पॉइंट का, उसके बाद सात ट्रेड जो है कंटिन्यू प्रॉफिट देके गए, जिसमें से तीन चार ट्रेड ऐसे थे जिसमें हंड्रेड प्लस के पॉइंट हमने बुक किए, ठीक है। तो चलिए जो है मार्केट में जो भी है आज मतलब बहुत अच्छी हलचल देखने को मिली, मार्केट पूरा वॉलेटाइल था, ठीक है। तो ये हमारा जो है देखिए जो सातवां ट्रेड था सेल करने का रीजन ये था, ये लॉजिक था। कभी भी देखिए अगर मार्केट बहुत तेजी से ऊपर जा रही है, मार्केट जितनी तेजी से ऊपर जाती है उतनी तेजी से नीचे भी आती है, इस चीज का ध्यान रखिएगा। अगर बड़ी बड़ी कैंडलें बनाकर ऊपर जा रही है तो जो है बड़ी बड़ी कैंडलें बनाकर नीचे भी आती है। सो अगर आपको ये सब चीजें जो है एक्सपीरियंस जब आपको धीरे धीरे हो जाएगा तो आपको चीजें पता चलने लग जाएंगी। तो चलिए अब हम देखते हैं कि हमको कल की डेट में क्या करना है। अब वन डे के चार्ट में हम यहाँ पर चलते हैं। देखिए वन डे का चार्ट हम लगाते हैं और वन डे के चार्ट में हम एनालिसिस करेंगे कि मंडे के दिन अब कैसा रह सकता है। देखिए मंडे के दिन काफी उथल पुथल होने वाली है। मेरे हिसाब से अमेरिका का जो है रिजल्ट भी आ जाएगा, because अभी तो है रिजल्ट जो उनका इलेक्शन का फंसा हुआ है। तो यहाँ पर देखिए अब जो मैंने ये रेजिस्टेंस लेवल ये ड्रॉ करके रखा हुआ है, ये जो लेवल है इसको मैं लेवल थोड़ा ठीक कर देता हूँ। तो ये लेवल था देखिए सत्ताईस हजार के नियर अबाउट ये लेवल है, ठीक है, सत्ताईस हजार अस्सी का। तो अब हमारा टारगेट जो है इसके बाद अगर मंडे को ये आज का हाई क्रॉस करता है तो हम सत्ताईस हजार और सत्ताईस हजार अस्सी के लिए हम यहाँ पर ट्रेड करेंगे। सत्ताईस हजार अस्सी के बाद हमारा जो टारगेट होगा वो होगा सत्ताईस हजार दो सौ और उसके बाद सत्ताईस हजार तीन सौ तीस। ये हमारे जो है कल मंडे के टारगेट होंगे। अब हम देखिए इंट्राडे की इसकी हम पहले एनालिसिस करते हैं कि किस तरह से इंट्राडे में हम इसको ट्रेड कर सकते हैं। तो इंट्राडे ट्रेडिंग के लिए ये देखिए यहाँ पर जो मैं ये ट्रेंड लाइन ड्रॉ कर रहा हूं, अब ये इस ट्रेंड लाइन पर आने का हमको वेट करना है। इस ट्रेंड लाइन पर अगर हमको मार्केट मिलती है तो हम यहाँ से बाइंग कर सकते हैं दोबारा। देखिए मान लीजिए मार्केट यहाँ पर फ्लैट ओपन होती है और फ्लैट ओपन होने के बाद मार्केट मान लीजिए नीचे आना स्टार्ट करती है, तो आपने उस टाइम कुछ नहीं करना है, सेल साइड में अभी बिल्कुल अभी नहीं जाना है, यहाँ पर आपने वेट करना है। अगर आपको बैंक निफ्टी इस यहाँ पर कहीं मिलती है छब्बीस हजार चार सौ, छब्बीस हजार तीन सौ अस्सी के लेवल पर, और यहाँ पर कोई बुलिश कैंडल बनाती है तो यहाँ पर आप जो है बाइंग साइड जा सकते हैं। अगर मान लीजिए बैंक निफ्टी ओपन ही होती है सत्ताईस हजार पर, गैप अप ओपनिंग हो जाती है, अभी मान लीजिए छब्बीस हजार सात सौ सत्तर की नियर अबाउट की इसकी क्लोजिंग है, तो अगर मान लीजिए सत्ताईस हजार के आसपास अगर गैप अप ओपनिंग हो जाती है तो वहां पर आपने पेशेंस से आराम से बैठना है, कुछ नहीं करना है। वहां पर आपने एक बेरिश कैंडल का वेट करना है। सत्ताईस हजार के लेवल से हो सकता है कि मार्केट में कुछ जो है रिट्रेसमेंट आए, कुछ प्रॉफिट बुकिंग आए, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए गैप अप ओपनिंग के बारे में मैंने आपको बता दिया। गैप डाउन के अब देखिए गैप डाउन में क्या करना है। अब छब्बीस सात सौ पचास सात सौ सत्तर के आसपास अभी हमारी मार्केट यहाँ पर घूम रही है और छब्बीस सात सौ अब गैप अप गैप डाउन हो जाता है तो गैप डाउन मान लीजिए आपको मिल जाता है छब्बीस हजार छह सौ या छब्बीस हजार पाँच सौ पचास, तो मतलब आपको जो गैप डाउन होगा तो इस कैंडल तक का ही वेट करना है, इस ट्रेंड लाइन तक का वेट करना है, ठीक है। बाकी अभी देखिए इसमें अगर आप, अब मैं इसमें जो है देखिए सेल साइड में जाऊंगा कब, जब इस ये देखिए अब ये जो लेवल इंपॉर्टेंट है छब्बीस हजार पाँच सौ का, छब्बीस हजार पाँच सौ के नीचे की क्लोजिंग, छब्बीस हजार पाँच सौ के नीचे की क्लोजिंग, इसको देखिए छब्बीस हजार दो सौ का लेवल जो है दिखा सकता है बैंक निफ्टी अगर छब्बीस हजार पाँच सौ के नीचे क्लोज होकर कंटिन्यू सस्टेन करने लग गया तो। इन चीजों का ध्यान रखिएगा। देखिए गैप डाउन होता है आपको इस ट्रेंड लाइन के पास मिलता है, आप बाइंग करके काम कर सकते हैं। गैप अप ओपन होता है और कहीं आपको सत्ताईस हजार के लेवल के आसपास मिलता है तो आप जो है वहां से सेल कर सकते हैं। और अगर फ्लैट ओपन होता है तो फ्लैट ओपन होने के बाद हमारा पहला टारगेट होगा सत्ताईस हजार नौ सौ साठ और इसके बाद होगा सत्ताईस सॉरी छब्बीस हजार नौ सौ साठ, सत्ताईस हजार अस्सी और सत्ताईस हजार दो सौ तीस। अगर गैप डाउन ओपनिंग होता है और फाइनली मान लीजिए ये ट्रेंड लाइन ब्रेक कर देता है, ट्रेंड लाइन ब्रेक करने के बाद जो है हमारा टारगेट यहाँ पर होगा छब्बीस हजार दो सौ, छब्बीस हजार छब्बीस हजार और जो है छब्बीस हजार आठ सौ पचास। दोबारा लेवल सुन लीजिए, अगर ये ट्रेंड लाइन ब्रेक होती है तो हमारा नेक्स्ट टारगेट क्या रहेगा, छब्बीस हजार दो सौ, छब्बीस हजार और आपका जो है छब्बीस पच्चीस हजार आठ सौ पचास। तो ये हमारे लेवल जो है रहेंगे जो है मंडे के लिए। तो देखिए बहुत ध्यान से ट्रेड करिए because इन दो दिनों में जो है काफी उथल पुथल हो सकती है। सैटरडे संडे अभी दो दिन है, तो यहाँ पर जो है अमेरिका के रिजल्ट ही देखिए मेन इफेक्ट डालेंगे हमारी मार्केट पर, तो इसको जरा ध्यान से ट्रेड करिएगा। चलिए आइए अब जो बैंक निफ्टी में जो स्टॉक्स ट्रेड करते हैं उनके बारे में एनालिसिस कर लेते हैं। अब देखिए एक्सिस बैंक, एक्सिस बैंक देखिए यहाँ पर जो है डबल टॉप पैटर्न यहाँ पर बना रहा था। अब डबल टॉप पैटर्न का ब्रेकआउट होने के बाद मैंने आपको बताया था कि हम जो है बाइंग साइड को जा सकते हैं। तो फाइनली देखिए यहाँ पर पाँच सौ पैंतीस के ऊपर जो है आज का हाई क्रॉस हुआ। आज का कल का हाई जो लगा हुआ था वो हाई था पाँच सौ बयालीस रुपए का, तो पाँच सौ बयालीस रुपए के आज इसका जो हाई लगा है वो पाँच सौ छियालीस रुपए का लगा है। तो एक्सिस बैंक में कोई खास आज मूवमेंट नहीं हुई है। नेक्स्ट हमारा बंधन बैंक। अब देखिए बंधन बैंक अब यहाँ पर रेजिस्टेंस लेवल के आसपास आ चुका है। देखिए कल मैंने आपको बताया था कि अभी इसमें थोड़ा सा स्कोप है बाइंग करने के लिए, क्योंकि कल की जो हाई था वो हाई था तीन सौ बाईस का, तो मैंने आपको बताया था तीन सौ बाईस का क्रॉस करता है फिर आप इसको बाइंग साइड जा सकते हैं और सिर्फ थोड़ा सा स्कोप बचा हुआ है। तो फाइनली जो इसने आज हाई लगाया वो तीन सौ बत्तीस का लगाया, मीन्स दस पॉइंट की यहाँ पर मूवमेंट मिल गई, ठीक है। अब यहाँ पर आपको अलर्ट हो जाना है, अब हमको ट्रेड करना है इसकी क्लोजिंग के ऊपर। अब हमको जो है तीन सौ पैंतीस की क्लोजिंग के ऊपर ही बाइंग करना है, अदरवाइज यहाँ पर जो है ये कोई हैमर कैंडल वगैरह बना, सॉरी शूटिंग स्टार कैंडल वगैरह या फिर कोई बियरिश कैंडल बना के नीचे की तरफ आ सकता है। ये नीचे की तरफ कहाँ तक आ सकता है, इस ट्रेंड लाइन तक। ये जो हमने ट्रेंड लाइन ड्रॉ करी है तो ये यहाँ तक कहीं तक आ सकता है। अगर इसी फ्लो में ये ऊपर चले गया तब तो हमारा नेक्स्ट टारगेट जो होगा वो तीन सौ पैंतालीस का और जो है तीन सौ पैंसठ का होगा। नेक्स्ट है हमारा bank of Baroda. Bank of Baroda भी अभी जो है अपने रेजिस्टेंस लेवल पर आ चुका है। ये देखिए, ये इसका रेजिस्टेंस लेवल है। तो जो है छियालीस को ही इसको पहले पार करना है। कल भी मैंने आपको बताया था जब तक ये छियालीस का लेवल पार नहीं करता, छियालीस का लेवल, तब तक इसमें हम इसमें कोई ट्रेड नहीं बनाएंगे। नेक्स्ट है हमारा H D F C bank. तो देखिए रेंज ब्रेकआउट के बाद देखिए कितना अच्छा मूव दे रहा है। देखिए अधिकतर जो है मतलब आप देखेंगे कि जब भी किसी भी स्टॉक में किसी भी इंडेक्स में जब रेंज ब्रेकआउट होता है तो उसके बाद से एक बहुत अच्छी मूव देखने को मिलती है। अब देखिए रेंज ब्रेकआउट के बाद हमारा टारगेट क्या होता है, जितनी ये रेंज थी, मान लीजिए नीचे का जो रेंज था वो ग्यारह सौ साठ का था और ऊपर का रेंज रेंज मान लीजिए बारह सौ पचास, मान लीजिए ये नब्बे पॉइंट्स की रेंज है, तो अब ये ऊपर का टारगेट हमारा नब्बे पॉइंट का ही होना चाहिए। तो फाइनली आप देखिए कल आपको मैंने बताया था कि बारह सौ पचहत्तर के ऊपर जैसे ही H D F C bank trade करता है आप इसको बाइंग साइड में जा सकते हैं। आज इसने जो हाई लगाया वो हाई लगाया इसने तेरह सौ दस रुपए का। नेक्स्ट है हमारा आई सी आई सी आई बैंक। तो आई सी आई सी आई बैंक के बारे में मैंने आपको बताया था कि चार सौ छियालीस के ऊपर की क्लोजिंग, चार सौ छियालीस के ऊपर की क्लोजिंग के बाद ही हम बाय करेंगे, अदरवाइज अभी इसको बाय नहीं करेंगे। देखिए कोटक बैंक में भी सेम इसी तरह का सिनेरियो बना था जब वो सोलह सौ पाँच के पास ट्रेडिंग कर रहा था। मैंने आपको बताया था कि सोलह सौ पाँच की क्लोजिंग जो है इसको बहुत ऊपर लेकर जाएगी। तो ये देखिए अभी मैं आपको कोटक बैंक का चार्ट खोल के दिखाता हूं और अभी आपके सामने आई सी आई सी आई बैंक का चार्ट यहां पर पड़ा हुआ है, ठीक है। इसको इस चार्ट को ध्यान से देख लीजिए। अब इसके बाद मैं आपके पास कोटक बैंक का चार्ट खोलने जा रहा हूं, ठीक है। अब ये मैंने खोल दिया कोटक बैंक का चार्ट, ठीक है। अब यहां पर देखिए बिल्कुल सिमिलर पैटर्न है, बिल्कुल सिमिलर पैटर्न, ठीक है। अब यहां पर देखिए हिस्ट्री ऑलवेज जो है रिपीट होती है, ठीक है। तो यहां पर देखिए इस तरह से यहां तक जो अभी मान लीजिए ये आई सी आई सी आई बैंक का चार्ट है और ये जो तीन कैंडलें बनी हुई है ये कैंडलें नहीं बनी है, ठीक है। तो अब देखिए अब आपने ये चार्ट देखा, अब मैं आपको आई सी आई सी आई बैंक का चार्ट दिखाता हूं, ये देखिए, ठीक है। तो आप समझ चुके होंगे कि आपको क्या करना है। अब हमको जो है आई सी आई सी आई बैंक में जो है बाइंग करनी है चार सौ फोर फोर्टी एट के ऊपर और फोर फिफ्टी के ऊपर जो है आप इसमें पोजीशन भी बना सकते हैं। हमारा टारगेट रहेगा फोर सेवेंटी, फोर नाइंटी और फाइव हंड्रेड टेन, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा इंडसइंड बैंक। ये भी देखिए जो है रेंज ब्रेकआउट होने के बाद ये सॉरी ये जो है रेजिस्टेंस ब्रेक होने के बाद कितनी अच्छी मतलब कंटिन्यू देखिए रॉकेट की तरह ये कंटिन्यू चला जा रहा है। बट अभी जो है इसमें आपको अलर्ट हो जाना है, because पांच दिन हो गया, कंटिन्यू फाइव डेज हो चुके हैं जो यहाँ पर कंटिन्यू मूव आ रही है। अब इसको एक रिट्रेसमेंट की जरूरत है। अब ये थोड़ा सा रिट्रेसमेंट हो, रिट्रेसमेंट होने के बाद जब इसका हाई क्रॉस करता है सात सौ पचास, फिर हम इसमें जो है एक पोजीशन दोबारा बना सकते हैं। नेक्स्ट है कोटक बैंक। कोटक बैंक में जैसा आपको बताया था सोलह सौ पाँच की क्लोजिंग, सोलह सौ पाँच के ऊपर ही क्लोजिंग इसको सोलह सौ पचास और सोलह सौ पचहत्तर और सतारह सौ का टारगेट आपको बताया था। तो ये देखिए सतारह सौ का टारगेट अचीव होने के बाद सतारह सौ पच्चीस का इसने हाई लगाया है। और इसमें मैंने आपको इंट्राडे के लिए बताया था कि जैसे ही आज का कल का हाई ब्रेक करता है, मीन्स सोलह सौ अस्सी के ऊपर जैसे ही निकलता है, आप इसमें बाइंग कर सकते हैं। I hope that you had made big money, बहुत अच्छा आपने पैसा बनाया होगा इस ट्रेड में, जैसा कि मैंने आपको बताया था, अगर आपने फॉलो किया होगा तो। अभी पंजाब नेशनल बैंक छोड़िए, इसको जाने दीजिए, ये बहुत गुस्सा करता है। नेक्स्ट है हमारा आर बी एल बैंक। तो आर बी एल बैंक ये देखिए कल ये रेजिस्टेंस लेवल पर ट्रेड कर रहा था और फाइनली आज इसने रेजिस्टेंस को अपने जो है ब्रेक कर दिया है। तो अब इसमें जो है हमारा नेक्स्ट टारगेट जो है, देखिए नेक्स्ट टारगेट अब हमारा होगा दो सौ का और दो सौ पंद्रह का। तो इसमें अगर इंट्राडे के लिए आपने ट्रेड करना है तो आप मंडे को जो है इसमें एक सौ अट्ठानवे के ऊपर जो है बाइंग कर सकते हैं। एक सौ अट्ठानवे के बाद हमारा टारगेट रहेगा दो सौ, दो सौ पाँच और दो सौ दस, दो सौ पंद्रह, ये हमारे टारगेट रहेंगे इंट्राडे के लिए। S B I S B I देखिए कल की गैप अप ओपनिंग के बाद जो है आज कुछ खास नहीं कर सका। इसका एक रेजिस्टेंस लेवल जो था, ये देखिए रेजिस्टेंस के बाद इसने जो है सीधे गैप अप ओपनिंग दे दी थी और गैप अप ओपनिंग के बाद अब देखिए आपको क्या करना है, अब दो सौ बाईस दो सौ बाईस के ऊपर अगर मंडे को ट्रेडिंग करता है और पाँच या दस मिनट सस्टेन हो जाता है एस बी आई, तो आपको यहाँ पर बाइंग कर लेनी है। बाइंग आपका टारगेट जो रहेगा वो दो सौ पच्चीस और दो सौ तीस, ये टारगेट रहेगा। तो चलिए मैं जो है मतलब देखिए सारी चीज़ें जो मैं ट्रेड कर रहा हूँ इस समय आपको देखिए सारे chart continue time to time आधे आधे घंटे पर, एक एक घंटे पर आपको कंटिन्यू मैं टेलीग्राम पर मैं आपको आ, सेंड करते रहता हूँ, ठीक है। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप उस चार्ट से जो है सीख रहे होंगे और जो है आपको जो है इंट्राडे के ट्रेड लेने में मदद मिल रही होगी। और अगर आपने अगर हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप जाकर वहां से टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं। अगर आप ऑप्शन ट्रेडर हैं तो आपके लिए बहुत अच्छा, आपको बहुत हेल्पफुल होने वाला है। सो देखिए टेलीग्राम चैनल में मैं आपको जो है कंटिन्यू चीजें बताते रहता हूं कि अभी देखिए मार्केट में क्या हो सकता है, मार्केट का ट्रेंड ऊपर की तरफ है, नीचे की तरफ है, मतलब आपको एक क्लू मिल जाता है कि मतलब अभी हमको किस तरह से ट्रेडिंग करनी है, ठीक है ना। सेकंड जो है आप जो है ट्रेडिंग करते समय जो है अपना रिस्क मैनेजमेंट और मनी मैनेजमेंट जरूर अपना फॉलो करिए, रूल्स और डिसिप्लिन जरूर फॉलो करिए। नेक्स्ट जो अगर आप जो है देखिए हमारे साथ अकाउंट ओपन करना चाहते हैं तो आप ANGEL BROKING में, ALICE BLUE में अकाउंट ओपन कर सकते हैं। देखिए अकाउंट ओपन करने का जो है आपको जो बेनिफिट होगा, बेनिफिट देखिए ये होने वाला है कि जो कॉल्स मैं खुद ट्रेड करता हूं, मतलब जो मैं पर्सनल ट्रेड करता हूं, जो कॉल्स मान लीजिए मैंने पच्चीस हज़ार पाँच सौ की कॉल मैंने ट्रेड की, तो वही कॉल आपको भी मिलेगी सेम टाइम पर with proper levels, proper levels के साथ आपको वो जो है कॉल मिलेगी और आपको इंट्राडे सपोर्ट ग्रुप में ऐड किया जाएगा और वहां पर लाइफ टाइम सपोर्ट है आपके लिए और ये कॉल्स जो है आपको कंटिन्यू लाइफ टाइम मिलती रहेंगी। सो अगर आप हमारे साथ अकाउंट ओपन कर सक करते हैं तो आपको ये सारी प्रीमियम सर्विसेज जो है बिल्कुल फ्री मिलेंगी। चलिए मिलते हैं कल के वीडियो में। जय हिंद।